हवा महल पेपा और उसका परिवार बाहर घूमने जा रहे हैं पेपा जोर्ज आज हम हवा महल देखने जा रहे हैं हवा महल क्या है डाड़ी ये एक महल है उची पाहड़ी पर जोर्ज को महल अच्छे लगते हैं हवा महल एक बहुत ही बोरिंग जगे लगती है नहीं पेपा, तुम्हें पसंद आएगा हवा महल के उपर से सब सुन्दर दिखता है और तुम्हें दादा और दादी पिक का खर भी दिख सकता है वाँ, चलो चले मैं मैप पढ़ूंगा और ममे बिख गाड़ी चलाएंगी सोच लीजिये डाडी पिक, मैप पढ़ने पर आप खो जाते हो और चिटचिडे हो जाते हो हम गुम नहीं होंगे और मैं चिटचिडा भी नहीं होंगा हवा महल हमा रहे है क्या हमा पहुँच रहे हैं? अभी नहीं क्यों न हम कोई गेम खेलें जी डाड़ी, हम पहचानों क्या खेलते हैं ठीक है, पहले मैं पूछाँगा डाड़ी पिक किसी चीज के बारे में क्लू देंगे और दूसरों को ये पहचानना है कि वो क्या है मैं अपनी चोटी चोटी आँखों से कुछ लाल देख रहा हूँ, बताओ लाल मेरी ड्रेस, ये लाल है नहीं, तुम्हारी ड्रेस जैसा लाल नहीं गाड़ी नहीं जवाब, अपनी लाल गाड़ी मेरी बारी मैं अपनी छोटी आख से कुछ नीला देख रही हूँ जॉर्ज की नीली शुर्ट नहीं नीली राम का गाड़ी में कुछ है नहीं हार गए हार गए आकाश नीला आकाश मैं जीत गई डाड़ी पिग क्या आपको पता है हम कहां है मुझे बिलुकुल पता है हम कहां पर है ये रास्ता मैप की रास्ते जैसा तो नहीं लग रहा है ओ डाड़ी पिग हम खो गये हैं हम नहीं खोए हैं तो हम यहां से हवा मेहल तब कैसे पहुचेंगे जरा एक मिनिट रुको हम दादा और दादी को फोन करते हैं दादा और दादी पिक को फोन करने की कोई सिरुत है मैं ले जाओंगा हवा महल चाहे पुरा दिन लग जाए पर हमारे पास पुरा दिन नहीं है हलो, दादा पिक बोल रहा हूँ दादा पिग, हम हवा महल तक पहुचनी के रास्ते में खो गए हैं क्या डाडी पिग नक्षा पढ़ रहा है हाँ, डाडी पिग मैप पढ़ रही है और अभी थोड़े चुचुड़े हो गए है मैं चुचुड़ा नहीं हुआ ये सबसे अच्छा रास्ता है जब तक तुम्हें अपने सामने ऊपर की तरफ हवा महल दिखता नहीं में रोड पर चलते जाओ थाइंक यू दादा पिग हमें में रोड पकड़ कर हवा महल तक पहुचना है जैसा मुझे लगा था देखो, क्या वो हवा महल है हाँ, वही है हवा महल चलो गाड़ी चलो गाड़ी, तुम चड़ सकती हो हुरे पैपार उसका परिवार हवा महल पहुच गए वा, ये कितना उच्छा है चलो अंदर चले उफर से नीचे का नजारा बहुत सुन्दर दिखेगा वा, जरा नजारा तो देखो मामी, क्या वो दादी दादा का घर है हाँ, वही है कितना दूर है चलो अब दूरबीन से देखते हैं क्या मैं पहले देख सकती हूँ, प्लीज ठीक है, लेकिन उसके बाद जोर्ज को देखने देना वा, दूरबीन से सब कुछ ज़्यादा बड़ा दिखता है मुझे दादी और दादा दिख रहे हैं देखो जोर्ज दादी एक, दादा एक जोर्ज दादी और दादा पिक की तरफ हाथ हिला रहा है तो ठीक है, हम उन्हे फोन करते हैं हलो दादा पिक, हम आपको हवामहल से देख सकते हैं हमारी तरफ हाथ हिलाइए दादी और दादा हमें हाल बोल रहे हैं हवा महल अच्छा है मड़ी पडल्स आज बारिश हो रही है इसलिए पैपा और जॉर्ज बाहर नहीं किल सकते तैड़ी बारिश रोग गई अब हम बार खेलने जाए ठीक है खेलो बाहर दोनो पैपा को पसंद है मिट्टी के गड्डो में कूधना अगल अगर तुम्हें मिट्टी के गड्डो में कूधना है तो अपने बूत्स पहनने चाहिए है कि जोर्ज को भी पसंद है मिट्टी के गड्डों में कूद ना है तो तुम्हें अपने बूच पहने चाहिए पैपा अपने छोटे भाई जोर्ज का ध्यान रखती है जोर्ज आओ कुछ और गड़े ढूंडे पैपा और जोर्ज को खूब मजा रहा है पैपा को मिला है एक चोटा गड़ा जोर्ज को भी मिला है एक गड़ा देखो जोर्ज कितना पड़ा गठा है जोर्ज बड़े गठे में पहले खूदना चाहता है रुको जोर्ज पहले में देख लूँ ये सुरक्षित है या नहीं अच्छा है ये तुम्हारे लिए सुरक्षित है सुर्ज जोर्ज ये बस मिठी तो है पहपा और जोर्ज को मिठी के गठे बहुत बसंद है आओ जोर्ज हम जाकर डाड़ी को बुलाते हैं अरे ये क्या डाड़ी डाड़ी सोच हम क्या कर रहे थे सोचने दो मुझे तुम लोग टेलिवीजन देख रहे थे क्या नहीं नहीं डाड़ी तुम अभी अभी नहाय हो अच्छा तुम मिठी के गड़ों में खेल रहे थे हाँ हाँ डाड़ी हम मिठी के गड़ों में खेल रहे थे और देखो क्या हाल किया है तुमने कोई बात नहीं मिठी ही तो है चलो जल्दी से साफ कर दे वरना ममी नाराज होंगी डाड़ी साफ होने के बाद आप और ममी हमारे साथ खेलेंगे ना हाँ सब गार्डन में खेल सकते हैं पैपा और जॉर्ज ने अपने बूर पहन रखे हैं ममी और डाड़ी ने भी इपने बूर पहन रखे हैं पैपा को पसंद है मिठी के गड़ों में खूदना सब को पसंद है मिठी के गड़ों में खूदना क्या हो डैडी पेग देखो क्या हाल बनाया है आपने ये मिटी ही तो है पेपा उसका परिबार ग्रैनी पेग और ग्रैनपा पिग से मिलने आये हैं ग्रैनी पेग ग्रैनपा पेग क्रैनी पेग वकार प्रेग हलो मेरे चोटे बच्चों अंदर आ जाओ हमारे पास एक सप्राइज है वो क्या है लाँ हमारे पास एक नया पैट क्या बता सकते हो वो क्या है और क्या है रोट है जोज यह हमारा पैट पैरोट इसका नाम है पृटी पॉली प्रिटी पॉली, प्रिटी पॉली, मैं एक होश्यार पैरिट हूँ, मैं एक होश्यार पैरिट हूँ, ममी, ग्रैनी जो भी कहती है, पॉली उसकी नकल क्यों करता है, पैरिट्स ऐसा ही करते हैं, चलो दिखाती हूँ, हेलो पॉली, हेलो पॉली, कितना प्यारा सा पैरिट है, प्यारा सा पेरिट है आजाओ सब लोग चाई पीते हैं पेपा जोर्ज आजाओ यहां चौकलेट केक है औरे ग्राणी पेपा और जोर्ज को चौकलेट खाना पसंद है लेकिन आज वह वापस जाकर पॉली पैरिट के साथ खेलने की जल्दी में है खतम हो गया तुम बच्चे कितना शोर करते हो ग्राणी क्या हम दोनों जाकर पॉली पैरिट को देख सकते हैं क्या तुमने अपना चौकलेट केक पूरा खत्म कर लिया फिर तुम जा सकते हो जोर्ज पॉली को कुछ कहो ना जोर्ज थोड़ा जिज़क रहा है हेलो हालो पैपा और जोर्ज को पॉली पैरिट के साथ खेलने में सच में मजा रहा है मैं हूँ पैपा पिग मैं हूँ पैपा पिग जोर्ज कुछ बोलो पैपा और जोर्ज पैरिट बनने का नाटा कर रहे हैं मैं हूँ पॉली पैरिट पैपा पॉली पैरिट को कहने के लिए कुछ और सोच रही है मैं एक बातूनी पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ पैपा जोर्ज क्या तुम पॉली के साथ खेल रहे हो जी ग्रानी पॉली सच में एक प्यारा पैरिट है हाँ ग्रानी मैं एक होश्यार पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ मैं एक बातूनी पैरिट हूँ प्लाइंग अकट यह चमकता हुआ एक सो नहरा दिन है पैपा और उसका परिवार पाक में है वो एक पतंग उड़ाने वाले है पहले जॉर्ज पतंग उड़ाएगा जॉर्ज बहुत तेज दौड़ता है लेकिन उसकी पतंग नहीं उड़ती जॉर्ज तुम सब कलत कर रहे हो तुम बहुत तेज नहीं दोड़े अब मेरी बारी है पैपा बहुत तेज दोड़ती है लेकिन पतंग अभी भी नहीं उड़ी बाहर हवा नहीं है तो पतंग नहीं उड़ेगी चाहे तुम कितना भी तेज दोड़ लो जब तक थोड़ी हवा ना चले हम सब को इंतिजार करना होगा देखो हवा चल रही है अब जब की हवा चल रही है तो पतंग उड़ सकती है अब हवा काफी तेज है अब हवा कुछ ज्यादा ही तेज है शुक्रिया डैरी डैरी पर एक पतंग उड़ाते हैं और उपर और उपर दैदी पिग बहुत अच्छी पतंग उड़ाते हैं वाव मैं इन चीजों में थोड़ा माहिर हूँ उन पेडों से बचो तुम्हारी पतंग उनमें भच सकती है चिंता मत करो मुझे मालूम है क्या करना है ओ डियार डैडी पिक की पतंग एक पेड में अठक गई ओ नहीं ओ ओ ओ चिंता मत करो जोज डैडी पतंग को नीचे उतार लेंगे फुरे ध्यान से वहां एक बड़ा मिट्टी का गढ़ा है पैपा और जॉर्ज को मिट्टी के गढ़े में कूदना अच्छा लगता है हम गढ़े में कूद सकते हैं प्लीज मैं नहीं चाहती तुम मिट्टी में गंडे हो जाओ पीछे रहो बच्चो जरा ध्यान से डैडी पेग मैं जानता हूँ मैं क्या कर रहा हूँ जरा ध्यान से बस थोड़ा से और डैडी डैडी पेग तुम इस टहनी से काफी ज्यादा भारी हो रहने दो मैं जानता हूँ मैं इसे कितना भारी हूँ डैडी पेग ने पतंग को उतार लिया ओ डियर सब के सब मिट्टी मिसन गए यह तो सिर्फ मिट्टी है अच्छा हूँ डैडी पिग को कोई चोट नहीं आई और पतंग पेड़ से निकल आई मामी अब हम गंदे हो गए हैं तो क्या हम मिट्टी में कूच सकते हैं ठीक तो है अब तुम इससे ज्यादा गंदे तो हो नहीं सकते और मुझे लगता है धुलाई का काम डैडी करने वाले हैं पैपा और जॉर्ज को मिट्टी के गढ़े में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है ममी और डैडी को मिट्टी के गढ़े में ऊपर नीचे कूदना अच्छा लगता है सभी को गढ़ों में कूदना अच्छा लगता है गड़ों में उपर नीचे कूगने में उतना ही मजा है जितना पतंग उड़ाने में ममी पेग अपने कंप्यूटर पर काम कर रही है डैड़ी पेग लंज के लिए सूप बना रहे है डैड़ी क्या हम जाकर ममी के पास कंप्यूटर पर बैठ जाए हाँ लेकिन तुम उन्हें परेशान नहीं करोगे उन्हें बहुत सा ज़रूरी काम करना है शुक्रिया डैड़ी ममी पिक को आज बहुत सा ज़रूरी काम करना है ममी क्या जौज और मैं आपके गोद में बैठ कर आपका काम देख सकते हैं हाँ अगर तुम चुप चाब बैठ हो तो पैपा और जौज को ममी को कम्प्यूटर पर काम करते देखना पसंद है ममी क्या हम कंप्यूटर पर हैपी मिसस चिकन खेल सकते हैं हम हैपी मिसस चिकन बाद में खेल सकते हैं लेकिन अभी मुझे काम करना है ममी क्या हम आपके मदद करें नहीं पेपा तुम्हें कंप्यूटर नहीं छूना चाहिए और जॉर्ज तुम्हें भी कम्प्यूटर नहीं चुना चाहिए। हाँ जॉर्ज तुम्हें ये नहीं करना चाहिए। पेपा रुको। माफ करना ममी मैं सिर्फ जॉर्ज को बता रहे थे क्या नहीं करना चाहिए। हो दिआ कंप्यूटर तो ये सब नहीं करता है डैडी पेग किया बात है मुम्य पेग डैडी पेग आप कंप्यूटर ठीक कर सकते हैं जब तक आप इंट ठीक नब यह जि करेंगे मैं लांच बना दूंगी हम ठीक है मोमी पेग लेकिन मैं मैं इन सब के बारे में ज्यादा नहीं जानता ऑँ शुक्रिया जाड़ी पिग डाड़ी पिग कम्प्यूटर ठीक करने जा रहे हैं कि मुझे लगता है कि मैं इसे सिर्फ बंद करके फिर से शुरू कर दूँ डाड़ी पिग ने कम्प्यूटर ठीक कर दिया हुरे डाड़ी पिग में इन चीजों के बारे में थोड़ा बहुत जानता हूं डाड़ी क्या हम वो कम्प्यूटर गेम खेल सकते हैं हैपी मिसेश चिकिन मेरे खयाल से तुम्हें ममी से पूछना चाहिए मामी ने का हम बाद में खेल सकते हैं यह ठीक है लेकिन मुझे नहीं पता कि डिस्क कहां है सब्सक्श कर फसकते हैं सब्सक्राइब यह dominant सब्सक्राइब जव स्ब्सक्राइब प् mudती प्याल अब मेरी बारी है अब मेरी बारी है उपर क्या चल रहा है ओ अच्छा यह कंप्यूटर फिर से काम कर रहा है पिगी इन दा मिडल जोर्ज गार्डन में अपनी बॉल के साथ केल रहा है पैपा भी खेलना चाहती है जोर्ज यह सही तरीका नहीं है बॉल इस तरह से पकड़ते हैं इस तरह नहीं तुम ऐसा करते हो पैपा कितनी शैदान चोटी से बिग है जोर्ज यहां जा रहे हो वापस आओ लगता है पैपा जोर्ज को थोड़ा ज्यादा ही परेशान कर रही है पैपा तुम जोर्ज को परेशान कर रही हो यह सच नहीं है ममी मैं उसे बॉल पकड़ना सिखा रही थी मैं खेल जानती हूँ जिससे जोर्ज सीखेगा गेंट कैसे पकड़नी है इसे कहते हैं पिगी इन दे मिडल पैपा तुम बॉल लो और वहाँ पर खड़ी हो जाओ और जोर्ज तुम वहाँ पर खड़ी हो जाओ बढ़िया तुम्हें बॉल एक दूसरे की तरफ फेकनी है और मुझे कोशिश करके पकड़ना है मैं हूँ पिगी इन दे मिडल ममी है पिगी इन दे मिडल पकड़ो जोर्ज ओ छूट गई जोर्ज ने बॉल पकड़ ली हुरे चाप आज जोर्ज अब तुम पैपा की तरफ बॉल फेको फिर कोशिश करो कोशिश करो जोर्ज ममी के उपर से बॉल नहीं पहन पा रहा है रहने दो जोर्ज बॉल मुझे दे दो क्या बात है जोर्ज मैं भी ऐसा कर सकती हूं पैपा जोर्ज की नकल करना चाहती है लेकिन वह बहुत बड़ी है और पंस जाती है बॉल मेरे पास है पैपा अब पिगी बनने के तुम्हारी बारी है जोर्ज पकड़ो पकड़ लिया जोर्ज अब तुम बनो पिगी जोर्ज पकड़ो बॉल को पकड़ो जोर्ज पक्लो जोर्ज जोर्ज पक्लो बॉल यहां है जोर्ज ओ डिया पैपा तुम्हें जोर्ज को इस तरह तंग नहीं करना चाहिए माप करना जोर्ज यह शोर कैसा है डाड़ी जोर्ज पिगी दो मेरे खेलने के लिए बहुत चोटा है मैं जानता हूं वो काफी बड़ा है नहीं वो नहीं है डाड़ी यह देखिए इसे पक्लो जोर्ज यह ठीक नहीं है यह ठीक है मैं सिर्फ जोर्ज की मदद कर रहा था ममी क्या मेरी मदद करेंगी बिल्कुल करूंगी पैपा मेरी तरफ जोट पकड़ो जोट पैपा को बॉल पकरना पसंद यह ठीक को भी बॉल पकरना पसंद है सब को बॉल पकरना पसंद है रात हो चुकी है पेपा और जॉर्ज सोने जा रहे हैं गुद नाइट पेपा और जॉर्ज मामी डाड़ी बोलो पेपा मुझे नीद नहीं आ रही है क्या आप मुझे कहानी सुनाओगे पर शायद जॉर्ज को नीद आ रही है और उसे कहानी नहीं सुननी जॉर्ज क्या तुम्हें कहानी सुननी है हाँ बोलो ठेक है मैं तुम्हें सिर्फ एक कहानी सुनाओंगा अगर डाडी पिग ने तुम्हें कहानी सुनाई तो प्रामिस करो कि तुम दोनों सोजाओगे हम प्रामिस करते हैं तो आज में तुम्हें स्लीपी प्रिंसिस की कहानी सुनाऊंगा क्या ये एक अच्छी कहानी है? लगता है बोरिंग है पोरिंग नहीं, बलकि बहुत अच्छी है. क्या उसमें एक छोटी सी राजकुमारी है? पैपा, अगर तुम बाते करती रहोगी, तो डारी पे कहानी कैसे सुनाएंगे? सुरी मामी, क्या कहानी में एक छोटी सी राजकुमारी है, डारी? हो हो, हाँ, कहानी में एक छोटी राजकुमारी है हम, एक स्लीपी प्रिंसेस बहुत पहले की बात है, एक महल में एक छोटी राजकुमारी रहती थी और उसे कहते थे, स्लीपी प्रिंसेस डाडी, उसे ऐसा क्यों कहते थे? ये में बाद में बताऊंगा क्या स्लीपी प्रिंसेस बहुत सुन्दर थी? हाँ, बहुत सुन्दर, उसे अपने आपको आईने में देखना बहुत पसंद था ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ उस महल में और कॉन-कॉन रहता था अब, वहाँ अब उस महल में रहते थे एक छोटा सा प्रिंस क्वीन ममी और केंग डाड़ी बिल्कुल, वह सभी साथ रहते थे या केंग डाड़ी का भी पेट बड़ा था? बिल्कुल नहीं, वह तो हैंडसम थे, मेरी तरह और हाँ, वहाँ पर एक ड्रागन भी था डाइनसार डाइनसार? का और हाँ वह ड्रैगन नहीं था वह डाइनसार था बाहर, ऑड़ा भायंकर डाइनसार था जाए हो जो डाइनसार इतना भी भायाणक नहीं था है ना डढ़ी पे? Scott le. No. वह डेनसार बहुत डायालू था वो सिर्फ खास खाता था डाडी पेग ओपस, सॉरे, मैं भी डाइनासूर बन गया डाडी, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे वही तो बता रहा हूँ वो क्या हुआ, शाम हो गई तारे और चान दिखने लगे और सब को बहुत मींद आने लगे पर सबसे ज्यादा मींद स्लीपी प्रिंसेस को आई पैपा, मींद आ रही है नए डाडी, मुझे बिल्कुल मींद आ रही पर किसी को आ गई है जोर्ज, उठो भी कानी कान सुनना है कि नही पैपा को तो नीन नहीं आ रही होगी पर स्लीपी प्रिंसेस सो गई थी सारा दिन आइने में देख कर वो पूरी तरह से ठक गई थी चलो तुम्हें बिस्तर पर सुलाता हूँ गुट नाइट और फिर इस तरह से स्लीपी प्रिंसेस गहरी नीन सो गई कानी के लिए थैंक यू किंग डाडी और हमारे चोटे प्रिंस और प्रिंसेस को भी बड़ा मजाया लंच पेपा और जोज दादी और दादा पिक के घर लंच पर आए हैं दादी पिक, दादी एग हलो मेरे प्यारी बच्चों खाने के लिए बगीचे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिक, अलो पेपा जोज यह है दादा पिक का सबजीयों का बगीचा ये सारी सबजिया उद्होंने खोद उगाई हैं यह क्या है दाइनिसार एक डाइनोसौर हो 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 चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजयां चुनते हैं पेपा तुम्हें टमाटर पसंद है जी दादा पे जोर्ज क्या तुम्हें टमाटर पसंद है ना जोर्ज को टमाटर पसंद नहीं है ओ ओ तुम्हें सलाद के पत्ते पसंद है जी दादा पे ना जोर्ज को सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं ओ फो मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जो जोर्ज को पसंद हो क्या तुम्हें खीरा पसंद है यक जोर्ज को खीरा पसंद नहीं औ शबज और सलाड के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जॉर्ज तुम्हें कौन सी सबस्जी पसंद है चोकलेक जरॉज जरॉज टोकलेक केक को सबसी थड़ी है सबसीयों का जब अच्छा सलात बन जाए तब शाय जोज को पसंद आएंगी वाँ, बढ़िया टमाटर, सलाट पत्ते और खीरा पहले इन्हें अच्छे से दोना होगा पेपा और जॉज दादी पिग की सबजिया धने में मदब कर रही है पस अब दोना बहुत हुआ दादी पिग ने टमाटर, सलाट पत्ते और खीरे का सलाट बनाया दादा पिग, सब को लंच पे बुलाईए लंच दादी पिग ने खाने में पिज़ा बनाया है और ये रहा सलाट दादा की टमाटर, सलाट पत्ते और खीरा के साथ खाना शुरू करो जॉज ने अपना पिज़ा खाया पर जॉज को टमाटर, सलाट पत्ते और खीरा पसंद नहीं ओ जॉज, क्या तुम्हें सलाट पसंद नहीं? नहीं जॉज, इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खा कर तो देखो याँ जॉज, ये खीरा है दादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है याक सलाट पत्ते का एक टुकड़ा खालो, बहुत ही स्वादिष्ट है ओहो, रो नहीं जॉज देखो, मैं क्या बनाता हूँ अब ये बन गया है डाइनसौर डाइनसौर जॉज को डाइनसौर बहुत पसंद है जॉज, टमाटर, सलात पत्ते और खीरा खा रहा है शाबाश, जॉज थोड़ा और लोगे, जॉज पढ़ गया जॉज, क्या तुम और टमाटर, सलात पत्ते और खीरा नहीं खा सकते जॉज का पेट भर गया है जॉज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते जॉज और कुछ भी नहीं खा सकता ओ, तो तुम ये चॉकलेट केक बिल्कुर नहीं खाना जाते चॉकलेट केक वावाव, लगता है जॉर्ज को दोबारा भूक लग गई पैनकेक्स चाय का वक्त है और ममी पिक्स सबको सप्राइज देने वाली है आज है पैनकेक्स का दिन पैनकेक्स, यमी अरेवा मुझे पैनकेक्स बहुत पसंद है सबको पैनकेक्स बहुत पसंद है मैं पैनकेक्स पलटने में बहुत ही माहिर हो यह मुझ पर छोड़ दो पक्काना डाडी पिक, पिछली बार पैनकेक्स जमीन पर गिराने से आप ज़रा चिड़चिड़े हो गए थे मैं चिड़चिड़ा नहीं हुआ था, वो तो उस तवे की प्रॉबलम थी मामी, क्या हम भी पैनकेक बनाने में आपके मदद कर सकते हैं? तुम आटा बनाने में मेरी मदद कर सकते हो पहले मैं बावल में सूखा आटा डालूंगी अब मैं अंडा डालूंगी अब दूब फिर सब को हिलाऊंगी मामी, क्या मैं कर सकती हूँ? हाँ जरूर पेपा पेपा को ये करने में बहुत मसा आ रहा है जोज भी उसका साथ दे रहा है नई जोज ऐसे मत करो अच्छा अब बहुत हुआ हिलाना मैं पैनकेक्स बनाती हूँ तुम दोनों टेबल पर बैठो ममी पिग अब पैनकेक को पलतेंगी उसे थोड़ा और उपर उछाओ सकती हो ममे पिग जब अपना पैनकेक उछालोगी ना तब हमें सिखाना डाडी पिग ममी पिग ने जोज के पैनकेक के ऊपर थोड़ा सिरप डाला यमी यह पैनकेक पैपा के लिए है तुम इसे और उपर उचाल सकती हो ममे पिग जब अपना पैनकेक उछालोगी तब मुझे दिखाने का चांस तुमें मिलेगा डाडी पिग सिरप प्लीज यमी यह पैनकेक ममी पिग के लिए है हुरे अब भी उन्हे ज्यादा उचा नहीं उचाल रही ममे पिग अगला पैनकेक आप का ही है डाडी पिग तो अब आप ही करके बताईए बहुत यमी है अब सब की नजर मुझ पर हो एक अच्छा पैनकेक बनाने का राज उसे हवा में उपर उच्छालना होता है एक, दो, और तिन पुद्दु डाडी मैंने कुछ ज्यादा ही उपर उच्छाल दिया अब क्या करें ये तो आखरी पैनकेक था इसे नहीं चलाना बहुत या असान है ओफो डाडी पिग अपने पैनकेक तक नहीं पहुच पा रहा है तो फिक्र मत करो डाडी पिग, शायद उसे मैं निकाल सकती हूँ चलो उपर चले बच्चों ममी पिग क्या प्लान बना रही है तीन के गिंती होने पर हम सब को उपर नीचे कूदना है ठीक है? एक, दो, तीन, कूदो ये सब कर क्या रहे हैं काम हो गया, अब डाडी पिग को उनका पैंकेक मिल गया डाडी के सिर पर पैंकेक है आपके पैंकेक पर सिरप डाडी पिग? ठीक है टालू एक, दो, और, तीन यूम्वी पैंकेक प्सर डड़ी तॉंडर स्टॉर्प प्यारा और सुनेहरा दिन है पैपा और जॉर्ज पिक्निक मना रहे है ये लो तुम्हारे लिए औरंज जूस क्या कहना चाहिए टेडी? बहुत बहुत थैंक्यू पैपा ओ, कोई बात नहीं टेडी और ये है औरंज जूस तुम्हारे लिए डाइनसौर और तुम्हे क्या कहना चाहिए? बहुत अच्छे मिस्टर डाइनसौर क्ये टेडी और मिस्टर डाइनसौर को कुकी चाहिए और हमें बहुत भूक नहीं है इसलिए पेपा और जॉज सारी कुकी सखा सकते हैं थैंक यू टेड़ी यह अजीब आवाज कैसी पेपा जॉज जल्डी घर के अंदर जाओ ममी एक बहुत ही डरावनी आवाज आई यह गड़गड़ा हट है पेपा इसका मतलब बहुत ज्यादा बारिश के साथ तूफान आएगा जल्डी बारिश रोने से पहले घर के अंदर आओ घबराओ मत बारिश आने में अभी बहुत देर है अकाश ज्यादा और ज्यादा गहरा होता जा रहा है तूफान आने वाला है पेपा जोच क्या तुमने बगीचे से अपने सारे खिलोने लाए चाइनिसार अच्छा है मिस्टर डाइनिसार सुरक्षित है टेड़ी मैंने टेड़ी को वही पर छोड़ दिया वो गीला हो जाएगा पेपा टेड़ी पिक तुम्हारा टेड़ी ले आएंगे जल्दी करो टेड़ी पिक अभी बारिश होने वाली है मुझे तूफानों के बारे में सब पता है अभी तो बारिश आने में बहुत वक्त है मुझे लगा ही था बारिश होने में बहुत वक्त है पेचारा टैडी, पूरा भीग गया हाँ, बेचारा टैडी, चलो उसे सुखाते हैं पेचारा टैडी ये लो टैडी, तुम सुख गये दो, पर बेचारे टैडी का क्या, मैं भी तो भीग गया हूँ ओ सॉरी डाडी पेग, आपको भी सुखा देते हैं, ये देखो डाडी पेग, बिल्कुल सूख गए, पारिश का पानी घर के अंदर आ रहा है, फर्ष गीली हो रही है, अरे बापरी, अब हम क्या करेंगे डाडी पेग, शिंता की कोई बात नहीं, डाडी पेग, बूंदें इकठा करने के लिए बाल्टी का इस्तमाल कर रहे है, शाबाज डाडी पेग, बहुत ही आसान था, ये क्या, जल्दी, पानी जमा करने के लिए कुछ और लेकर आओ, बहुत अच्छे पेपा, बहुत ही आसान था, मामी, मुझे बहुत डर लग रहा है, टरो मत बच्चों, कुछ नहीं होगा, हर एक चमक और शोर के बीच गिंती करते हैं, और ज्यादा गिंती करने से तुफान दूर चला जाएगा, एक, दो, तीन, तीन, तीन पर, एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच पर, तुफान दूर जा रहा है, तुफान शान्त हो गया है, हुले, तुफान की वज़ा से बगीचे में मिट्टी के कई गड़्े बने हैं, पेपा को मिट्टी के गड़्ों में कूदना बहुत पसंद है, सभी को मिट्टी के गड़्ों में कूदना पसंद है, मुझे तूपान बहुत पसंद है, उनकी वज़े से मिटी के गढ़े बनते हैं चबक, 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 चबक पेपा और जोज दादी और दादा पिक को मिलने आए है दादी पिक दादी एक हलो मेरे प्यारी बच्चो, घर में अंदर आने से पहले जूते निकालो जी दादी पेपा, जोज, देखो मैंने क्या बनाया, चोटे पर्दे ये चोटे पर्दे क्यों बनाये दादी? ये एक सप्राइज है, तुम्हें देखना है दादा पिक ने बगीचे में तुम्हारे लिए क्या बनाया है? जी दादी दादा पिक तादा एग हलो, पेपा और जोज, देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या बनाया है? एक ट्री हाउज एक ट्री हाॉज? जोज और मेरे लिए? और ये जोटे पर्दे तुम्हारे ट्री हाॉज के लिए पेपा और जोज को उनका ट्री हाउस बहुत पसंद आया थैंक यू दादी पेग थैंक यू दादा पेग पहले अंदर कौन जाना चाहेगा तो फिर चलो अपने ट्री हाउस में जाने से पहले मुझे अपने गंदे जूते उतारने हूंगे मैं अपने ट्री हाउस में हूँ जोरज क्या तुम्हें भी ट्री हाउस में जाना है बताओ कौन है जोज नाम का एक नौजवान तुम्से मिलना चाहता है यू अनदर आशता है हाँ पर उसे अपने गंदे जूते उतारने होंगे जोर्ज अपने जूते उतारो और फिर पेपा को मिल्निटरी हाउस में जाओ कौन है जोर्ज अब कौन है मैं हूं मामी पेग क्या तुम्हारे पास महमानों के लिए जगा है आपको सीक्रिट कोड बताना होगा उसके बाद ही आप अंदर आ सकती है अच्छा जी और वो सीक्रिट कोड क्या है मुझे आपके कान में बताना होगा सीक्रिट कोड है डाडी का बड़ा पेट ओ अच्छा सीक्रिट कोड बताएए डाडी का बड़ा पेट सही जवाब, धाड़ी का बड़ा पेट मुझे लगता है यह सीक्रेट कोड बहाती बकवास है ममी, आपको अंदर आने से पहले जूते उतारने होंगे हाँ पेपा धाड़ी, आप भी अंदर आ सकते हैं सीक्रेट कोड बताएए डाड़ी क्या मेरे लिए अलग सीक्रेट कोड हो सकता है नए नए तो ठीक है डाड़ी का बड़ा पेट हाँ जवाब, अब आप अंदर आ सकते हैं डाड़ी अपने जूते उतारिये मुझे नहीं लगता मैं दरवाजे से अंदर आ पाऊंगा क्यूंकि आपका पेट बहुत बड़ा है एक काम करते हैं, डाड़ी पिग उपर से जा सकते हैं पेपा, जॉर्ज, ममी पिग और डाड़ी पिग सभी ट्री हाउस में हैं दादी मुझे ट्री हाउस बहुत पसंद है मुझे कभी बाहर नहीं आना अच्छी बात है पेपा क्या तुम्हें मेरे घर पर मुझे मिलने नहीं आना नहीं, मुझे नहीं आना तो फिर, कुकीज जो मैंने घर पर बनाई हैं वो हम दोनों ही खा लेते हैं कुकीज दादी पिग ये रही तुम्हारे लिए कुकीज पर अगर तुम्हें अंदर आना है तो सीक्रेट कोड बताना होगा ये असान है टैडी का बड़ा पेड़ सही जवाब मुझे अब भी लगता है कि ये सीक्रेट कोड बड़ा बखवास है मिस्टर डाइनसार इस लॉस्ट जोर्ष का मन पसंद खिलाओना है मिस्टर डाइनसार डाइनसार जोर्ष को मिस्टर डाइनसार बहुत पसंद है कभी-कभी जोर्ष को मिस्टर डाइनसार से प्यपा को डराने में मज़वाँ बहुत डराऊना है ये क्या हो रहा है ये तुम धे जोर्ष या भी मिस्टर डाइनसार डाइनसार लाग मिस्टर लिए साथ मेलां आए खुर। जोर्ज का मन पसंद खेल है मिस्टर डाइनासौर को ऊपर हवा में उच्छालना और उन्हें पकड़ना जब वह वाबस नीचे गिरते हैं पैपा और डैडी पिग ड्राट्स खेल रहे हैं मैं चीत कहीं डाडी ओ शाबाश पैपा जोर्ज जोर्ज क्या बात है बेटा डाइनासौर जोर्ज मिस्टर डाइनासौर खोगे क्या जोर्ज ने मिस्टर डाइनासौर को खो दिया फिक्र मत करो जोर्ज हम मिस्टर डाइनसौर को ढून लेंगे ये तो एक जासूस का काम है याडी क्या होता ये जासूस जासूस पैपा जासूस एक खास व्यक्ति होता है जो चीजें ढूणने में माहिर होता है मैं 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 चीजें ढूणने में माहिर हूँ तो ठीक है पैपा ही जासूस है जाच मैं हूँ जासूस मैं मदद करूंगे मिस्टर डाइनसौर को ढूणने में मुझे लगता है जासूस को जॉच से कुछ आसान से सवाल पूछने चाहिए जॉच मिस्टर डाइनसौर कहा है जॉच नहीं जानता कि मिस्टर डाइनसौर कहा है जासूस को सोचना चाहिए कि मिस्टर डाइनसौर कहा हो सकते हैं मुझे पता है मुझे पता है वो कहा है जोज जब भी नहाता है मिस्टर डाइनसौर उसके साथ होता है तो मिस्टर डाइनसौर टब में होंगे मिस्टर डाइनसौर टब में नहीं है मुझे पता है मुझे पता है मिस्टर डाइनसौर कहा है जोर्ज हमेशा रात को मिस्टर डाइनसौर को अपने बिस्तर पर सुलाता है इसलिए वो वहीं पर है मिस्टर डाइनसौर जोर्ज के बिस्तर में भी नहीं है शायद हमें गार्डन में ढूनना चाहिए हाँ गार्डन मैं वहीं कहने वाली थी मिस्टर डाइनसौर कहा है मिस्टर डाइनसौर को ढूंडना बहुत मुश्किल हो रहा है मिस्टर डाइनसौर यहां कहीं नहीं है जॉर्ज, तुम्हें मिस्टर डाइनसौर को हवा में उचालना पसंद है मुझे लगता है इस बार तुमने मिस्टर डाइनसौर को थोड़ा ज्यादा ऊपर उचाल दिया है वह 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 पहले देखा शाबाश पेपा तुम सच में एक बहुत अच्छी जासूस हो जोच मिस्टर डाइनसौर को वापस पाकर बहुत खुश है जाएद पेड़ों के पास डाइनसौर से खेलना एक अच्छा एडिया नहीं है दाइनसौर डाइनसौर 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 टैडी पिग चश्मा पेहनते हैं उन्हें साफ देखने के लिए चश्मा पहनना पड़ता है जब डैडी पिग चश्मा पेहनते हैं तो उन्हें सब कुछ साफ देखता है लेकिन जब डैडी पिग चश्मा उतार देते हैं तो उन्हें चीजें साफ नहीं दिखती है सब कुछ हल्का और धुन्दा दिखता है इसलिए ये बहुत सरूरी है कि डैडी पिग को पता हो कि उनका चश्मा कहा है कभी-कभी डैडी पिग अपना चश्मा खो देते हैं पैपा जॉर्ज क्या तुमने डैडी पिग का चश्मा देखा है उन्हें वो कहीं नहीं मिल रहा नहीं ममी पैपा और जॉर्ज नहीं जानते कि डैडी पिग का चश्मा कहां है ओ डियर डैडी पिग उसके बिना कुछ नहीं देख पाते और फिर वो चिर्चड़े हो जाते हैं बिना अपना चश्मा पहने डैडी पिग अपना अख़बार नहीं पढ़ सकते यह बहुत अजीब है मैं कुछ नहीं देख सकता किसी ने तो मेरा चश्मा कहीं रखा होगा क्या आपको याद है आपने उन्हें आखरी बार कहां रखा था जब मैं वो नहीं पहनता तो हमेशा उसे अपनी जेब में रखता हूँ लेकिन अब वो वहां नहीं है डाडी क्या हम चश्मा ढूनने में अपके मदद करें अच्छा एडिया है अगर उसे ढून लोगी तो डाडी चिर्चिडाना बंद कर देंगे मैं चिर्चिडा नहीं रहा हूँ पैपा और जॉर्ज डाडी का चश्मा ढून रहे है पैपा अखबार के नीचे देखती है लेकिन डाडी पे का चश्मा वहां नहीं है जॉर्ज टी वी के उपर देखता है लेकिन डाडी पे का चश्मा वहां भी नहीं है चलो उपर ममी डाड़ी के बेडरूम में देखते है पेपा और जॉर्ज ममी और डाड़ी पे के बेडरूम में डून रहे हैं जॉर्ज ध्यान से किसी चीज से टक्रा मत जाना यह कोई मजाग नहीं है पेपा तर्की के नीचे देखती है लेकिन डैड़ी पिक का चश्मा वहां भी नहीं है जॉर्ज डैड़ी के स्लेपर्स में देखता है लेकिन चश्मा वहां भी नहीं है चलो बाथरूम में देखते हैं पेपा और जॉर्ज बाथरूम में ढून रहे हैं चश्मा टब में नहीं है चश्मा टॉलेट में भी नहीं है यह बहुत मुश्किल है पेपा और जॉर्ज को डैड़ी पेग का चश्मा कहीं नहीं मिल रहा है हमने सब जगे देखा लेकिन हमें डैड़ी का चश्मा नहीं मिला ओ डियर अब हम क्या करें लगता है मुझे उसके बिना ही काम चलाना होगा अगर मैं धीरे चलूंगा तो मैं चीजों से नहीं टक्र डैड़ी पेग आप तपसे उसी पर बैठे हुए थे आप भी ना डैड़ी पता नहीं यहां कैसे पहुंचा मैं जानती हूँ कैसे आप थोड़े भूलकर तो हैं डाड़ी पेग लेकिन अब आप चिड़चड़े तो नहीं हैं मैं चिड़चड़ा नहीं रहा था सीक्रेट्स ममी पेग ने पेपा के लिए एक खास बॉक्स बनाया है पेपा ये बॉक्स सिर्फ तुम्हारे लिए है शुक्रिया ममी ये एक सीक्रेट बॉक्स है तुम्हारे सीक्रेट चीज़े रखने के लिए मैं इसमें कौन सी चीज़ रख सकती हूं ममी वो तुम खुद ही सोचो पेपा ये तुम्हारा सीक्रेट बॉक्स है मैं जानती हूँ मैं इसमें क्या रख सकती हूँ गूड पर मुझे मत बताना मैं ना आपको बताऊंगी ना जॉज को ना डाड़ी को ये एक सीक्रेट है जॉज ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है ये खाली है इसके अंदर रखने के लिए मुझे कुछ ढूणना है जॉज पेपा की मदद करना चाहता है नहीं जॉज सिर्फ मुझे पताऊगा बॉक्स में क्या है जब तक मैं पसंद करू तुम बाहर इंतजार करो पेपा ने बॉक्स में रखने के लिए कुछ सीक्रेट चीजें पसंद की है अब मेरा सीक्रेट बॉक्स भरा है जॉज तुमें इसके अंदर नहीं देखना चाहिए जॉज को जानना है कि पेपा के सीक्रेट बॉक्स में क्या है अगर तुम चाहो तो गैस कर सकते हो ऐयन ये शो जॉज को लगता है कि पेपा ने बॉक्स में एक डाइनसौर को रखा है ओ जोज, तुम हमेशा हर चीज को डाइनसौर ही कहते हो और मैं तुमें बता दू एक डाइनसौर इस बॉक्स में कभी भी नहीं बैच सकता जोज पता नहीं लगा पा रहा है कि सीक्रेट बॉक्स में क्या है डैडी पिग एक तस्वीर साफ कर रहे है डैडी यह मेरा सीक्रेट बॉक्स है ममी ने इसे मेरे लिए बनाया है यह बहुत अच्छा है पैपा इसके अंदर क्या है यह सीक्रेट है जोज ने पता लगाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं बता पाया क्या मैं कोशिश करूँ हाँ क्या तुमने मेरा चश्मा अंदर रखा है नहीं आपका चश्मा तो आपके सिर पर है वो है आप भी ना डाड़ी आपको सोच कर बताना चाहिए था क्या तुमने अपनी मम्मी के जूते बॉक्स में रखे हैं नहीं और आप इससे ज्यादा नहीं सोच सकते पैपा को अपके जौज के पास क्या था और इसने ऊसे सीक्रेट चीजों से भर दिया और सिर्फ जोच को पता है कि उसके अंदर क्या वह हैं उपा जानना चाहती थी कि जॉच्वी बॉक्स के अंदर क्या है यह उन्माग सखती गके अश्पा के लोटे हम 4 toc इतने पसंद नहीं है जितने उसे पहले थे अगर तुम जोज को अपनी बॉक्स से एक चीज दिखाती तो वो भी तुम्हें अपनी एक चीज दिखाता ठीक है लेकिन हमें ऐसा एक साथ करना होगा ये एक अच्छा एडिया है तीन गिनने पर तुम दोनों दिखाऊ कि तुम् अच्छा है इसकी आवाज बहुत अच्छी है क्या तुम्हारे पास और सीक्रेट चीज़े हैं जोज के पास एक कस्टड डोनट है लेकिन पैपा का बॉक्स खाली है मेरे पास और कुछ भी नहीं है कोई बात नहीं पैपा मेरे पास है ये लो जोज पैपा ममी पिक और क्या तुम बता सकते हो कहां आप उसे चुपाने वाले हैं प्रिज में नहीं कहीं उससे ज़्यादा खास मेरा पेट स्वादिस्ट और मैं अपना डोनट अपने पेट में चुपाऊंगी और मैं भी झाल झाल झाल